नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GS vision academy पर। दोस्तों, इससे पहले यह चैनल ए के नवलाकर क्लासेस के नाम से जाना जाता था। महत्वपूर्ण सूचना है, ध्यान रखेंगे। अब जो है ए के नवलाकर क्लासेस बदल करके GS vision academy कर दिया गया है। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर ये चैनल कौन सा है, तो वही चैनल है, आपको कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं छत्तीसगढ़ पटवारी परीक्षा और अधीक्षक परीक्षा के लिए विशेष है ये टेस्ट सीरीज 15 नंबर का है। और छत्तीसगढ़ की छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन के अंतर्गत हम लोग जो है छत्तीसगढ़ की जनजातियों का महत्वपूर्ण 15 MCQ करने वाले हैं और यह जो है MCQ जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए CG PSC और व्यापम के जितने भी एग्जाम आयोजित होने वाले हैं सभी में इंपॉर्टेंट रहेगा। शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। शुरू करने से पहले आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन में ऑल प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या है आपका? पहला क्वेश्चन है, इस राज्य में कौन सी जनजाति द्वारा ककसार नृत्य किया जाता है? तो देखिए, किस जनजाति के द्वारा ककसार नृत्य किया जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और जो क्वेश्चन करने वाले हैं ये रिपीटेड बार बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए सारे क्वेश्चन पर जरूर आप लोग सॉल्व करें सारे क्वेश्चन को और शुरू से अंत तक जरूर बने रहें। सारे क्वेश्चन को आप देखिए कितने क्वेश्चन आपसे बन रहे हैं। तो चलिए, इस राज्य में कौन सी जनजाति ककसार नृत्य किया जाता है, किस जनजाति के द्वारा? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका मुड़िया जनजाति के द्वारा ककसार नृत्य किया जाता है। इस जनजाति के द्वारा और कौन कौन सा नृत्य किया जाता है, तो देखिए ध्यान रखिएगा, हुलकी पाटा याद रखिएगा, इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट भी देखते जाएंगे हम लोग ताकि एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए वो हमसे ना छूटे। तो देखिए हुलकी पाटा जो है ये क्या है, एक सामान्य नृत्य है। दूसरा नृत्य किया जाता है घोटुल पाटा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे, ये मुरिया जनजाति के द्वारा ही किया जाता है। कौन सा नृत्य? घोटुल पाटा। क्या? घोटुल पाटा। और ये जो घोटुल पाटा है दोस्तों, ये मृत्यु के अवसर पर किया जाता है। एक और है, इनके द्वारा गेड़ी नृत्य भी किया जाता है। गेड़ी जिसे डिटोंग नृत्य भी कहते हैं, गेड़ी नृत्य या जिसे क्या कहते हैं, डिटोम नृत्य भी कहते हैं। और इसी नृत्य में केवल लड़के लोग भाग लेते हैं। किसमें? गेड़ी या डिटोम नृत्य में। तो दोनों आपको ध्यान रखना है। एक और है माओ पाटा नृत्य। क्या है? देखिए, एक तो घोटुल पाटा है, एक माओ पाटा है। तो देखिए ये माओ पाटा जो है ये शिकार के समय किया जाता है। किसके समय नृत्य किया जाता है? शिकार के समय। तो देखिए इतने क्वेश्चन आपका इस जनजाति से संबंधित क्वेश्चन बन सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके अधीक्षक और पटवारी परीक्षा के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इस राज्य की जनजातियों द्वारा किस वाद्य यंत्र को मुंह से फूंककर बजाया जाता है? तो इस राज्य की जनजातियों द्वारा किस वाद्य यंत्र को मुंह से फूंककर बजाया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अलगोजा को। तो अलगोजा ये है क्या एक्चुअल में?
तीन या चार छिद्रों से बनी, मतलब ये जो है तीन या चार छिद्र होते हैं इसमें, यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखेंगे। तीन या चार छिद्रों से बना, ध्यान रखिएगा, क्या तीन या चार छिद्रों से बना, बांस से बना, किससे बना है ये? बांस से बनाया जाता है और ये बांसुरी के समान होता है। तो अलगोजा मतलब कुल मिला के अलगोजा या फिर बांसुरी, तो इसे मुंह से फूंक करके बजाया जाता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, चरवाहा जो होता है वो इसमें तान देता है और इसे जो है विशेष मेलों या मड़ाई के अवसर पर भी बजाया जाता है। ध्यान रखिएगा, मेलों या फिर मड़ाई के अवसर पर भी इसे बजाया जाता है। तो इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपका इस क्वेश्चन से। नेक्स्ट है दोस्तों आपका, इस राज्य की कौन सी जनजाति की बोली द्रविड़ भाषा परिवार में शामिल है? बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इंपॉर्टेंट है ये। डी आपका करेक्ट आंसर है। उरांव जनजाति की जो बोली है ये द्रविड़ भाषा परिवार में शामिल है। तो ये तो आपसे बन जाएगा। बाकी जो है बिरहोर, नगेसिया और मुंडा, ये तीनों जो जनजातियां हैं दोस्तों, ये जो है मुंडा परिवार भाषा में शामिल है। किसमें? मुंडा परिवार भाषा में। तो देखिए इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपका, व्यापम और पीएससी दोनों में पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है, इसे ट्रिक भी बना सकते हैं, बिन मुंडा, बिन मुंडा ऐसे याद करेंगे तो ये मुंडा परिवार में आ जाएगा और उरांव जो है आपका किस में आ जाएगा? द्रविड़ परिवार में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस जनजाति के लोग छिंद के पत्तों का उपयोग करते हैं? तो किस जनजाति के लोग छिंद के पत्तों का उपयोग करते हैं? पनारा जनजाति के लोग। किसके? पनारा जनजाति के लोग। अब देखिए ये पनारा जनजाति कहाँ पाया जाता है, तो ये कहाँ निवास क्षेत्र कहाँ है इनका? सरगुजा, रायगढ़, बस्तर और राजनांदगांव क्षेत्र में ये शिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है। क्या चीज़ के? छिंद पत्तों से शिल्प, छिंद पत्ते के जो छिंद पत्तों के द्वारा जो कलाकृति किया जाता है उसके लिए पनारा जनजाति जो है प्रसिद्ध है। मतलब छिंद के पत्तों से कलाकृति ये लोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट है, इस राज्य के अजय मंडावी किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं? तो इस राज्य के जो अजय मंडावी हैं ये किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जा चुका है इस क्वेश्चन को। तो ये शिल्पकार हैं। ये क्या है? शिल्पकार हैं। और ये जो है ध्यान रखिएगा, ये कांकेर निवासी हैं और ये जो है कला सौंदर्य के लिए, इनका कला सौंदर्य नवीन आयामों को प्रदर्शित करता है। इनका कला सौंदर्य जो है क्या है? नवीन आयामों को क्या करता है? प्रदर्शित करता है, ध्यान रखिएगा। अब चलिए दोस्तों इसी से संबंधित एक और क्वेश्चन है जो पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, बेलगुर मंडावी। ध्यान रखें, रखिएगा आप नाम को, बेलगुर मंडावी, कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों मंडावी हैं।
मंडावी मंडावी इसलिए बता देता हूँ, इसीलिए हम लोग यहाँ डिस्कस कर लेंगे तो एग्जाम में आपको सरल होगा। तो बेलगुर मंडावी जो है ये राष्ट्रीय चित्रकार हैं। ये क्या है? राष्ट्रीय चित्रकार हैं, ध्यान रखिएगा। ये क्या है? राष्ट्रीय चित्रकार हैं। और अजय मंडावी क्या है? अजय मंडावी जो है आपके क्या है? शिल्पकार हैं। बेलगुर मंडावी राष्ट्रीय चित्रकार हैं और इनकी चित्रकारिता जो है, इनका जो चित्रकारी है ये जनजाति जीवन पर आधारित है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, प्रदेश में प्रसिद्ध दमनच नृत्य बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया एग्जाम में, किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर है आपका कोरवा जनजाति के द्वारा जो है दमनच दमनच जो नृत्य होता है ये किया जाता है। और ये जो दमनच नृत्य है ये एक वैवाहिक नृत्य है, विवाह के समय किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और दूसरी बात यह है कि इनकी पंचायत, ये जो कोरवा की इनकी पंचायत को क्या नाम से जाना जाता है? मयारी के नाम से जाना जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। किस नाम से जाना जाता है? मयारी के नाम से जाना जाता है। और जो है मृतक संसार इनका नवाधानी कहलाता है। इनका जो मृतक संस्कार होता है वो क्या कहलाता है? नवाधानी के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। मृतक संस्कार को नवाधानी। और क्रियाकर्म के समय कुमारी भात करते हैं ये लोग, क्या करते हैं? क्रियाकर्म के समय कुमारी भात। तो इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं दोस्तों इस क्वेश्चन से। नेक्स्ट है, खैर वृक्ष से कत्था निकालने का कार्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? इंपॉर्टेंट है, खैर खैर वृक्ष से कत्था जो है खरवार जाति के द्वारा निकाला जाता है और इनका निवास क्षेत्र सरगुजा क्षेत्र है। सरगुजा क्षेत्र में देख लीजिए, सरगुजा, सूरजपुर, बलरामपुर, इस क्षेत्रों में ये निवास क्षेत्र है इनका, इन क्षेत्रों में ये निवास करते हैं और इसी खरवार जनजाति के द्वारा कत्था निकालने का कार्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पहाड़ी कोरवा में कौन सा विवाह प्रचलित है? तो पहाड़ी कोरवा में कौन सा विवाह प्रचलित है? तो पहाड़ी कोरवा में ढुकू विवाह प्रचलित है। कौन सा विवाह? ढुकू विवाह, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, देखते हैं ढुकू विवाह में क्या होता है। महिला पुरुष के घर जो है, कौन महिला जो है पुरुष के घर भाग करके आ जाती है और जो है इस तरह से विवाह फिर किया जाता है। तो ये क्या कहलाता है? ढुकू विवाह कहलाता है। और लगभग लगभग कुछ कुछ जनजातियों में ये ढुकू विवाह प्रचलित है। अब देखिए, भगेली और दूध लौटावा, दो विवाह और है, भगेली विवाह कहते हैं और दूध लौटावा विवाह कहते हैं। तो भगेली और दूध लौटावा विवाह किसमें पाया जाता है? तो ये दोनों विवाह जो है ये भी इंपॉर्टेंट है, गोंड जनजातियों में पाया जाता है। कौन सी जनजाति में? गोंड जनजाति में। अब देखिए, दूध लौटावा, भगेली विवाह का मतलब क्या है? लड़की लड़के के घर जबरदस्ती रहती है और शादी किया जाता है, ये भगेली विवाह हो गया किसमें? गोंड जनजाति में। दूसरी बात यह है कि दूध लौटावा क्या है? तो ममेरे फुफेरे भाई बहन जो होते हैं उनके बीच शादी किया जाता है, उसको कहते हैं आपका दूध लौटावा विवाह। चलिए नेक्स्ट है आपका, कौन सी जनजाति अपनी रसोई घर को लाल बंगला के नाम से पुकारती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीट किया जा रहा है ये क्वेश्चन, इसीलिए इस क्वेश्चन को लिया गया है। आप जो है अच्छे से करिएगा इसे, कंफ्यूज नहीं होना है। कई लोग कमार में कंफ्यूज हो जाते हैं, कमार नहीं है। लाल बंगला के नाम से भुंजिया जनजाति अपने रसोई घर को पुकारती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेरे तरफ से एमपी टिक कर लीजिए, इसे पूछा ही जा रहा है लगातार व्यापम में देख लीजिए आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, संविधान में जनजाति के लिए किस अनुसूची में स्वशासन की व्यवस्था की गई है? तो संविधान में जनजाति के लिए किस अनुसूची में, तो आप सभी जानते हैं छठवीं अनुसूची में यह जो है व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इस राज्य की जनजातियों में सर्वाधिक संख्या किसकी है? तो देखिए इस राज्य की जो जनजाति है उसमें किस जनजाति की संख्या सर्वाधिक है? तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सी आपका गोंड करेक्ट आंसर हो जाएगा। गोंड की जनजाति, गोंड की जो संख्या है जनजातियों में सर्वाधिक है। चलिए नेक्स्ट है, इस राज्य की कौन सी जनजाति की विवाह महिलाएं की विवाहित महिलाएं सफ़ेद साड़ी पहनती? वेरी इंपॉर्टेंट, आईएमपी टिक कर लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। देखिए भुंजिया जनजाति में ही विवाहित महिलाएं सफ़ेद साड़ी पहनती है। सामान्य तौर से हम लोग देखते हैं कि सफ़ेद साड़ी कब पहना जाता है, जब आ, किसी पति किसी पत्नी की पति की मृत्यु हो जाती है तब सफ़ेद साड़ी पहनते हैं, लेकिन ये विवाह के समय सफ़ेद साड़ी पहनती हैं। लेकिन पुरुष क्या पहनना पसंद करते हैं इस समय? तो पुरुष जो है सफ़ेद रंग की बंडी क्या पहनना पसंद करते हैं पुरुष सफ़ेद रंग की बंडी और जो है धोती पहनना पसंद करते हैं। ध्यान रखिएगा, सफ़ेद रंग की बंडी और क्या पहनना पसंद करते हैं? धोती। कौन लोग? पुरुष वर्ग के लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पाइक किस जनजाति से संबंधित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ये कंवर जनजाति से संबंधित है पाइक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। किस जनजाति के द्वारा लोहे गलाने का कार्य किया जाता है? तो अगरिया जनजाति के द्वारा लोहे गलाने का कार्य किया जाता है और इस जनजाति में उड़द दाल का भी विशेष महत्व होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, इस राज्य में कौन सी जनजाति के द्वारा काले पक्षियों का शिकार किया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है, आप ध्यान रखिएगा। तो किस जनजाति के द्वारा काले पक्षियों का शिकार या फिर आखेट किया जाता है, इस तरह से क्वेश्चन पूछे तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ये पारधी जनजाति के द्वारा। किसके द्वारा? पारधी जनजाति के द्वारा काले पक्षियों का शिकार या फिर आखेट किया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। अगला वीडियो जो है भूगोल में आ रहा है दोस्तों, मौसम और जलवायु। अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्जाम की, एसआई का भी मेंस का, तो जरूर उस वीडियो को देखिएगा। कल अपलोड किया जाएगा वह वीडियो, और वह जो है प्लेलिस्ट में भूगोल वाले सेक्शन में देखिएगा, जो भूगोल का प्लेलिस्ट बना है उसमें आपका मिलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।